दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी न भूलें।
नमस्कार दोस्तों, आपका हार्दिक स्वागत है हमारे Onlyayurveda डॉट कॉम के आज के इस यूट्यूब वीडियो में। दोस्तों, आज एक नया टॉपिक आपके सामने पेश है और दोस्तों ये डिस्कशन शुरू करने से पहले आपसे एक बार आग्रह है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको नए अपडेट्स का पता लगता रहता है और दोस्तों अगर लाइक करेंगे, शेयर करेंगे तो आपके जो मित्रगण हैं वो भी इन वीडियोस का लाभ ले सकेंगे। तो दोस्तों आपसे आग्रह है कि आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर लें। और दोस्तों आज का टॉपिक बिना किसी देरी के शुरू करते हैं।
दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं सहजन के बारे में और इसके चूर्ण के काफ़ी फायदे बताए गए हैं Ayurveda में। Kidney, liver, heart, blood pressure, cholesterol, diabetes, cancer, मोटापे आदि बीमारियों में ये काफ़ी इफेक्टिव पाया गया है। तो दोस्तों आज हम इसी बारे में डिस्कस करेंगे। सहजन के बारे में थोड़ा डिटेल से डिस्कशन से आपको पता लगेगा कि सहजन के क्या क्या लाभ हैं। तो दोस्तों ये देरी किए बिना देख लेते हैं Ayurveda में इसके बारे में क्या बताया गया है। ये हड्डियों को मजबूती प्रदान करता है और जैसा कि आपसे पहले भी कई वीडियोज में बताया जा चुका है कि अगर किसी को घुटने बदलने के लिए डॉक्टर ने बोल दिया हो तो वो इसका प्रयोग करके देखें। उनको कैल्शियम और आयरन अधिक मात्रा में पाए जाने के कारण सहजन से काफी लाभ मिलना चाहिए, जिससे कि हड्डियां मजबूत होती हैं और भगवान ने चाहा तो आपको घुटने बदलवाने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। और कैंसर से रोकथाम में भी इसके अच्छे असर देखे गए हैं। और अगर सिरदर्द हो रहा है तो इससे भी तुरंत इसका सेवन करके आराम पाया जा सकता है। सहजन की जड़ का रस निकालकर इसको गुड़ के साथ सेवन करने से तुरंत सिरदर्द में आराम मिलता है और आंखों के लिए काफी अच्छा पाया गया है। इसके नियमित सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ती है और इसके पत्तों का रस निकालकर इसको आंखों में लगा सकते हैं, उससे भी लाभ मिलता है। और मौसमी बीमारियां जैसे कि सर्दी, जुकाम, गले की खराश आदि, छाती में बलगम जमना, ऐसी कुछ जो बीमारियां हैं इससे भी सहजन काफी फायदेमंद होता है। और सहजन की फली में मौजूद फाइबर्स कब्ज की समस्या भी बचाते हैं। और ब्लड प्रेशर, हार्ट अटैक और कोलेस्ट्रॉल की अगर दिक्कत है तो सहजन के नियमित सेवन से ब्लड प्रेशर को नियंत्रित किया जा सकता है। और इसमें मौजूद vitamin सी बैक कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करते हैं और इसका नियमित सेवन, सेवन हार्ट अटैक और हार्ट फेल जैसी स्थिति को भी आने से रोक सकता है। अस्थमा में इसके अच्छे प्रयोग हैं। सहजन का सूप पीना काफी फायदेमंद माना गया अस्थमा के लिए। और खून की अगर सफाई करनी है तो सहजन का सूप खून की सफाई में काफी हेल्पफुल होता है। खून साफ होने की वजह से चेहरे पर निखार आता है और कई समस्याओं से छुटकारा मिलता है। और लीवर के लिए सहजन काफी अच्छा माना गया है। अगर लीवर डैमेज हो गया हो तो इसको सुधारने के लिए और लीवर की सूजन कम करने के लिए सहजन काफी फायदेमंद माना गया है। तो दोस्तों इसके प्रयोग की विधि देख लेते हैं संक्षेप में कैसे है। इसकी फली की सब्जी बनाकर खाएं, इससे आपको फायदा होगा। और जब फलियों का मौसम ना हो तो इसके पत्तों को सुखाकर एक चम्मच सुबह शाम रोज खाएं और या ताजे पत्तों की चाय बनाकर पिएं, इससे भी आपको लाभ होना चाहिए। इसकी छाल भी बराबर फायदेमंद होती है। इसकी छाल का काढ़ा बनाकर पी सकते हैं। और अगर आप इसकी छाल का इस्तेमाल करते हैं तो आप इस बात का जरूर ध्यान रखें कि जितनी छाल आप प्रयोग कर रहे हैं उस हिसाब से इसके पेड़ भी जरूर लगाएं, क्योंकि छाल निकलने से पेड़ फलना फूलना बंद कर देता है और खत्म हो सकता है। तो इसलिए अगर आपको सहजन से बेनिफिट हो रहा है तो आपका फर्ज बनता है कि इसको आप उगाएं भी जरूर। और जब भी छाल निकालें तो पेड़ के पास पड़ी हुई मिट्टी से उस जगह को लेप कर दें ताकि पेड़ मरे नहीं। तो दोस्तों ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी सहजन के बारे में। और सहजन के बारे में अगर आप और ज्यादा जानकारी जानना चाहते हैं तो हमारी वेबसाइट Onlyayurveda डॉट कॉम पर अवेलेबल है। आप वहां जाकर के ये इन्फॉर्मेशन डिटेल में देख सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पे क्लिक करें और इसका लाभ लें। और दोस्तों इसके अलावा भी और बहुत से टॉपिक हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल हैं जो कि आपके लिए लाभदायक हो सकते हैं, तो हमारी वेबसाइट जरूर विजिट करें और इसका लाभ लें। और ये इन्फॉर्मेशन औरों के साथ भी जरूर शेयर करें ताकि और लोग इसका लाभ ले सकें। और आपको फीडबैक या कमेंट्स आदि हैं वो आप हमारे साथ जरूर शेयर करें।